नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
म्हालगे नगर स्थित हनुमान मंदिर के प्रांगण में लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल द्वारा आयोजित वरिष्ठ नागरिक सम्मेलन संपन्न हुआ। इस अवसर पर हुडकेश्वर पुलिस थाने के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक सार्थक नेहते मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे तथा नगर के सुप्रसिद्ध चिकित्सक एवं संजीवन सोशियो मेडिकल फाउंडेशन के संस्थापक संचालक डॉक्टर संजय उगेमुगे ने कार्यक्रम की अध्यक्षता की। पुलिस निरीक्षक सार्थक नेहते ने वरिष्ठ नागरिकों को उनके कर्तव्य एवं अधिकारों की महत्वपूर्ण जानकारी से अवगत कराया। पुलिस दिन रात नागरिकों की सेवा में रहती है, पुलिस से डरो नहीं, उन्हें अपना दोस्त समझे, ऐसा उन्होंने कहा। कार्यक्रम के अध्यक्ष डॉक्टर संजय उगेमुगे ने कहा कि बुजुर्गों ने अपने जीवन की पूंजी, संपत्ति, पैसा मरते दम तक किसी को न दे, अन्यथा आपको पछताना पड़ेगा। वरिष्ठ नागरिकों ने हर समय सावधान एवं चौकन्ना रहकर अपना जीवन व्यतीत करना है। बुजुर्ग अपना अहंकार छोड़े एवं अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखे। भविष्य के लिए शुभकामनाएं देकर उन्होंने अपना अध्यक्षीय भाषण समाप्त किया। इस सम्मेलन में 50 ज्येष्ठ नागरिकों को अतिथियों के हाथों शॉल, श्रीफल एवं पुष्प देकर सम्मानित किया गया। कोरोना के समय मंडल के दो सदस्य गोविंद अंडरस्कर एवं दत्तात्रेय कोल्हे का दुखद निधन हुआ था। विदर्भ गैर सरकारी कॉलेज शिक्षकेतर कर्मचारी संघ कामठी अंतर्गत सेठ केसरीमल पोरवाल कॉलेज शिक्षकेतर कर्मचारी संघ द्वारा पोरवाल कॉलेज परिसर में हड़ताल शुरू की गई। इससे पूर्व 22 नवंबर को कॉलेज के कर्मचारी एक दिवसीय सांकेतिक हड़ताल पर चले गए थे, लेकिन सरकार के स्तर पर लंबित मांगों को आज तक पूरा न करने के कारण उन्होंने अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दी है। कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों ने बताया कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के गैर कृषि और संबद्ध शिक्षण स्टाफ के महत्वपूर्ण मुद्दे पिछले तीन वर्षों से उच्च और तकनीकी शिक्षा मंत्रालय में लंबित है। मांगे पूरी होने तक हड़ताल जारी रहने की उम्मीद है। इस अनिश्चितकालीन हड़ताल में पोरवाल कॉलेज के श्याम बारापात्रे, प्रज्ञाकर शेंडे, हेमंत शर्मा, गिरीश संगेवार, प्रमोद मानवटकर, नीलेश रंगारी, शिल्पा मानवटकर, उमेश बांगर, आनंद वानखेड़े, संजय हरडे, धीरज कनौजिया, नितिन गहलोत, मंगेश कुंभारे, बिंदु तांबे, मधुकर भंडारी, नारायण लिंगलवार, विजय यादव, राजन मेश्राम, सुनील भालकर, शैलेश रामटेके, लता बोरकर, मुकुंदा राठौड़, भीमराव राठौड़, किशोर गवड़ आदि कर्मचारियों का समावेश था। श्री Nagpur गुजराती ब्रह्म समाज द्वारा आयोजित उमी पंडित चैरिटेबल ट्रस्ट के सहयोग से अपोलो क्लिनिक में बॉडी चेकअप बड़े उत्साहपूर्वक संपन्न हुआ, जो एक महीने तक चला।
इस बॉडी चेकअप कैंप में 355 बंधुओं ने लाभ लिया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से दमयंती बेन रजनीकांत पंडित, समाज के ट्रस्टी मंडल के सभापति नरेंद्र जहां, अपोलो क्लिनिक के डायरेक्टर डॉक्टर सोहेल खान, समाज प्रमुख संजय ठाकर, समाज मानद मंत्री चेतन जोशी, शिविर के संयोजक केयूर व्यास, मनीष जोशी थे। इस अवसर पर प्रमुख संजय ठाकर ने अपने प्रास्ताविक में कहा कि समाज द्वारा इसका आयोजन प्रथम बार किया गया, जिसका बहुत ही अच्छा प्रतिसाद मिला। ऐसे आयोजन प्रतिवर्ष होंगे। कल्याणार्थ वह कार्यक्रमों समाज में जाति बंधुओं से उत्साह से लाभ लेने का अनुरोध किया। डॉक्टर सोहेल खान ने कहा कि हर एक व्यक्ति ने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए और समय समय पर अपने स्वास्थ्य की जांच करते रहने से स्वास्थ्य निरोगी रहेगा और आने वाले वर्ष में अपोलो क्लिनिक ऐसा ही साथ और सहयोग बना रहेगा। प्रमुख अतिथि दमयंती बेन पंडित ने कहा कि समाज के ज्ञात बंधुओं को स्वस्थ लाभार्थी ऐसे आयोजनों में मैं हमेशा समाज के साथ रहूंगी। समाज के ट्रस्ट मंडल के सभापति नरेंद्र जहां ने समाज के इस उपक्रम की सराहना की। ओबीसी समाज के लिए राजकीय आरक्षण के रक्षणार्थ सरकार इंपिरिकल डाटा तुरंत बनाकर दिल्ली स्थित उच्चतम न्यायालय में प्रस्तुत करे। इसके लिए इंपिरिकल डाटा बनाने के लिए एनएसएसओ की सहायता लेने की मांग का ज्ञापन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को प्रेषित करने के लिए जिलाधिकारी आर विमला को ओबीसी समाज समिति महाराष्ट्र की ओर से समिति के अध्यक्ष नाना उमाठे के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल द्वारा दिया गया। इस ज्ञापन के माध्यम से राज्य सरकार को सूचित किया गया है कि नमूना सर्वेक्षण संगठन ये एक संस्था सिर्फ एक से डेढ़ माह में एम्पिरिकल डाटा संग्रह करती है। वर्ष 2006-2007 में आईआईटी आईआईएम के ओबीसी प्रवेश के आरक्षण की रक्षा ओबीसी समाज समिति ने की थी। नमूना सर्वेक्षण के माध्यम से ओबीसी का एम्पिरिकल डाटा बनाए, इसके लिए नमूना सैंपल सर्वेक्षण ऑर्गेनाइजेशन का सहयोग ले। इस मांग को लेकर समिति की ओर से 24 जुलाई और 28 अगस्त को क्रमशः मुंडन आंदोलन व तेरहवीं आंदोलन किया गया था। इस आंदोलन के प्रभाव से सरकार ने नमूना सर्वेक्षण को मान्यता देकर इसके लिए पाँच करोड़ रुपया मंजूर किया था। समिति के कार्यकर्ता गण पिछले बत्तीस साल से राज्य में नाना उमाठे के नेतृत्व में समिति संघर्ष कर रही है। भारतीय चार्टर्ड अकाउंटेंट संस्थान एक नियामक संगठन है जो विभिन्न नियामक ढांचे के माध्यम से अपने सदस्यों की संचालन करता है। ये पीयर रिव्यू जैसे तंत्र के माध्यम से अपने सदस्यों द्वारा किए गए कार्यों की गुणवत्ता भी सुनिश्चित करता है। पीयर रिव्यू एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म है जो इसके लिए विधिवत रूप से सूचीबद्ध और अधिकृत है। द्वारा किसी अन्य चार्टर्ड अकाउंटेंट द्वारा किए गए कार्यों की समीक्षा करने की सबसे बेहतरीन प्रणाली में से एक है। आईसीएआई के डब्ल्यूआरआरसी की Nagpur शाखा ने हाल ही में आईसीएआई के पीयर रिव्यू बोर्ड द्वारा आयोजित पीयर रिव्यू के लिए एक प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया था। आईसीएआई के डब्ल्यूआरआरसी की Nagpur शाखा के अध्यक्ष सीए साकेत बागड़िया ने कहा कि पीयर रिव्यू चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्मों द्वारा किए गए कार्यों की गुणवत्ता नियंत्रण के लिए एक व्यवस्थित उपकरण है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक सूचीबद्ध कंपनी को चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की पीयर रिव्यू फर्म द्वारा अपने वित्तीय प्रमाणित करने की आवश्यकता है। पीयर टू पीयर समीक्षा द्वारा दस्तावेजीकरण में किसी भी तरह की कमियों की जांच की जाती है और सत्यापन कार्यों का संचालन करते समय सीए कार्यालय के कामकाज को अद्यतन करने के लिए उचित मार्गदर्शन प्रदान किया जाता है।
स्थानीय Arvind Indo public school Heti Surla में अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिन मनाया गया। कक्षा पांचवी से दसवीं तक के विद्यार्थियों ने इसमें अपनी सक्रिय भागीदारी निभाई। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस हर वर्ष 2005 से 20 दिसंबर को मनाया जाता है। विविधता में एकता के महत्व को समझाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार वर्ण 2021 की थीम है कि कोई भी बच्चा भूखमरी का शिकार न हो। गरीबी मिटाने के लिए नए रास्ते खोजने के प्रयास तेज किए जाएं। स्कूली विद्यार्थियों ने अनेकता में एकता की प्रतिज्ञा भी ली। हम अनेकता में एकता को कायम रखने के लिए सतत प्रयास करेंगे, मानवता का सम्मान करेंगे, धर्म, संप्रदाय, भाषा, जाति भेद से दूर रहते हुए देश की एकता और अखंडता में पूरी तरह निष्ठा एवं ईमानदारी से कार्य करते हुए आजादी का अमृत महोत्सव मनाएंगे। स्कूली विद्यार्थियों ने मानव एकता कायम रहे पर अपने भाषण स्कूल के साथ साझा किए। भाषण स्पर्धा के अलावा ड्राइंग स्पर्धा भी आयोजित की गई। कार्यक्रम का संचालन मराठी विभागाध्यक्ष मंजूषा सटकर ने किया। कार्यक्रम के सफलतार्थ वंदना बारापात्रे, निवेदिता कोचे, रंजना ठाकुर एवं शुभम कारोकर ने प्रयास किया। स्कूल के प्राचार्य ने सभी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। इंटेक Nagpur चैप्टर और आर्किटेक्चर संकुल ने महाराजा ऑफ Nagpur ट्रस्ट के सहयोग से हाल ही में काशीबाई मंदिर परिसर महल में एक हेरिटेज वॉक और स्वच्छता अभियान चलाया। नाग नदी के तट पर स्थित काशीबाई मंदिर परिसर को Nagpur के राजघाट के नाम से भी जाना जाता है। ये Nagpur के भोसले का शाही दाहगृह है। डॉक्टर मधुरा राठौड़ और आर नीतिका एस रामानी ने प्रतिभागियों को भोसले वंश के स्मारक के बारे में जानकारी दी। छत्रिया, जैसा कि हम उन्हें जानते हैं, समाधि स्थल जहां भोसले परिवार के सदस्यों और उनके सरदारों का अंतिम संस्कार किया जाता है। प्रतिभागियों को भोसले वंश वृक्ष के साथ परिसर में मौजूद सभी छतरियों और साइट पर अपनाई गई विभिन्न स्थापत्य शैली के संलयन के महत्व के बारे में जानकारी दी गई। यहाँ की प्रत्येक छतरी के पास बताने के लिए एक अलग कहानी है और पूरी तरह से इतिहास में डूबी हुई है। डॉक्टर मधुरा राठौर और आर नीतिका एस रामानी ने महत्वपूर्ण विरासत स्थल को साफ संरक्षित बनाए रखने के लिए अपनी चिंता और आवश्यकता व्यक्त की है। महाराजा ऑफ Nagpur ट्रस्ट ने इसकी सफाई, दस्तावेजीकरण और रखरखाव मैनुअल का काम इंटक Nagpur चैप्टर और आर्किटेक्चर संकुल द्वारा पूरी तरह से तैयार करने का काम सौंपा है। विदर्भ टैक्स पेयर्स एसोसिएशन के प्रतिनिधि मंडल ने अध्यक्ष श्रवण कुमार मालू के नेतृत्व में विधान परिषद चुनाव ने भारी मतों से विजय होकर विधायक निर्वाचित होने पर चंद्रशेखर बावनकुले का पुष्पगुच्छ से स्वागत करते हुए हार्दिक शुभकामनाएं दी। वीटीए के अध्यक्ष श्रवण कुमार मालू ने नवनिर्वाचित विधायक बावनकुले को बधाई देते हुए आशा व्यक्त की कि वे पूर्वानुसार ही जनसामान्य की परेशानियों को दूर कर Nagpur के लिए बेहतर कार्य करते हुए शहर के विकास में अपना अमूल्य योगदान करें। नवनिर्वाचित विधायक बावनकुले ने वीटीए का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि मेरा लक्ष्य आने वाले समय में केवल Nagpur ही नहीं अपितु संपूर्ण विदर्भ के लिए बेहतर कार्य करने का है, जिसके लिए आप सभी का सहयोग आवश्यक है। वीटीए के प्रतिनिधि मंडल में सचिव तेजेंद्र सिंह रेणु, उपाध्यक्ष हेमंत त्रिवेदी, कोषाध्यक्ष पवन चोपड़ा, सहसचिव अमरजीत सिंह चावला व राजेश कानूनगो उपस्थित थे।
केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के प्रेरणा से शुरू हुए मध्य भारत की सबसे बड़ी कृषि प्रदर्शनी एग्रोविजन का आयोजन इस साल 24 दिसंबर 2021 से रेशिमबाग ग्राउंड Nagpur में किया जा रहा है। एग्रोविजन का उद्देश्य किसानों को नई तकनीक, संबद्ध व्यवसायों के बारे में नवीनतम जानकारी देना है ताकि वे अपना आय बढ़ा सके और लाभदायक खेती का आनंद उठा सके। इस असाधारण आयोजन की तैयारी जल्द पूरी होने वाली है, जिसमें राष्ट्रीय कृषि प्रदर्शनी, किसानों के लिए कार्यशालाएं, दिन भर के सेमिनार, संगोष्ठी शामिल है। प्रदर्शनी के लिए नियोजित गुंबदों के लिए 9000 वर्ग मीटर की जगह ली जा रही है, जबकि विशाल मशीनरी के लिए 4000 वर्ग मीटर का हैंगर लगाया गया है। कार्यशाला के लिए 750 वर्ग मीटर के दो हॉल स्थापित किए गए हैं और 1200 वर्ग मीटर जमीन पशुधन प्रदर्शनी के लिए समर्पित है। कुल 15000 वर्ग मीटर क्षेत्र पर प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है। किसानों के पंजीकरण के लिए दो काउंटर बनाए गए हैं। 24 दिसंबर 2021 को शुरू होने वाले राष्ट्रीय प्रदर्शनी में तीन सेमिनार और विभिन्न विषयों पर विस्तृत कार्यशालाएं हैं। किसानों को देश भर के विशेषज्ञों से मार्गदर्शन प्राप्त करने और सफल किसानों के अनुभव से सीखने का अवसर इस माध्यम से मिलेगा। GH Raisoni college of commerce science and technology द्वारा हाल ही में बीबीए तथा बीसीसीए के विद्यार्थियों के लिए एक सेल्फ ग्रूमिंग कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला के लिए जीएचआईसीसीएसटी के 2010 शैक्षणिक सत्र के पूर्व विद्यार्थी कनक भौमिक को आमंत्रित किया गया था। इस कार्यक्रम के द्वारा विद्यार्थियों के आत्मविश्वास तथा आत्मसम्मान बढ़ाने के लिए ग्रूमिंग कितना जरूरी है तथा उसके महत्व को स्पष्ट किया गया। विद्यार्थियों ने इस सत्र को काफी सराहा तथा इस तरह के और कार्यक्रमों का आयोजन करने का निवेदन किया। ये कार्यक्रम अलमनाई फोरम के अंतर्गत आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम की सफलता के लिए अलमनाई फोरम संयोजक अरुमिता पावा, स्टूडेंट एक्टिविटी की अधिष्ठाता माधुरी बरुआ ने रायसोनी बिजनेस स्कूल की संचालिका doctor Aarti Deshpande, GHRCCST की प्राचार्य डॉक्टर जसविंदर कौर के मार्गदर्शन में अथक परिश्रम किए। एक जमाना था जब सर्कस का बोलबाला था। जगह जगह सर्कस के कार्यक्रम होते थे। बड़े से बड़े जानवर, चाहे वह जंगल का राजा शेर रहे, चाहे शक्तिशाली हाथी रहे या फिर बाहुबली घोड़ा रहे, सब रिंग मास्टर के हंटर के आगे उसके इशारों पर करतब बताते थे। ये जानवर अपने शिकार करने की शैली को खत्म करके सिर्फ इशारों पर नाचते थे। इसके बदले उन्हें साफ सुथरे कटघरे में रखा जाता था। दो वक्त का बासी खाना इन्हें वहीं पर बगैर शिकार किए मिल जाता था। इन जानवरों को आराम से दो वक्त का खाना खाने की आदत हो गई। ये जानवर इसीलिए रिंग मास्टर के हंटर के आगे जैसे बताया जाता है वैसे ही करने लगे। कहने का मतलब ये सभी जानवर अपनी क्षमता, अपनी शक्ति व अन्य कार्य करने की शैली सब भूलकर जितना बताया जाता उसी पर केंद्रित हो गए। लक्ष्य हो गया बैठे बिठाए खाना मिल जाए, आराम की जिंदगी हो जाए। धीरे धीरे आवाज उठने लगी कि ये जानवरों के साथ नाइंसाफी हो रही है। जानवरों को बंधुआ बनाकर इनसे और अमानवीय व्यवहार किया जाता है। धीरे धीरे जानवरों के इस तरह के अमानवीय व्यवहार के मामले कम हो गए और अब जानवर बंधुआ नहीं है तो युवा क्यों है? ये सवाल कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया ने उठाया।
हिंगना स्थित मौजा सुकली परिसर के सीताबाई नरगुडकर नर्सिंग कॉलेज में मेट्रो संवाद का आयोजन किया गया था। ये महाविद्यालय महामेट्रो के रीच थ्री एक्का लाइन मार्ग पर है। Nagpur शहर से इस महाविद्यालय में बड़ी संख्या में छात्राएं और शिक्षक प्रतिदिन आना जाना करते हैं। यात्रा के दरमियान मिलने वाली सुविधाओं की जानकारी महामेट्रो के अधिकारियों ने विद्यार्थियों से साझा की। उपस्थित विद्यार्थियों को Nagpur मेट्रो की प्राथमिक जानकारी देते हुए इस परिसर की मेट्रो और स्टेशनों पर मिलने वाली सुविधा, टिकट किराया, पहुंचने के लिए लगने वाला कम समय, साथ ही स्वास्थ्य और पर्यावरण के लिए अनुकूल सार्वजनिक परिवहन की विस्तृत जानकारी मेट्रो अधिकारियों ने विद्यार्थियों को दी। इस महाविद्यालय में महिलाओं की संख्या ज्यादा होने से महिलाओं को मेट्रो में सुरक्षा व्यवस्था के बारे में भी जानकारी दी गई। साथ ही metro station, first and last mile connectivity, metro शुरू करने का उद्देश्य तथा मेट्रो प्रवासी सेवा की फ्रीक्वेंसी, ऐसे अनेक प्रश्न विद्यार्थियों को मेट्रो अधिकारियों से संवाद के माध्यम से दी गई। साथ ही रीच फोर में शीघ्र ही मेट्रो शुरू हो ऐसी मांग विद्यार्थियों ने मेट्रो अधिकारियों से की। उपस्थित विद्यार्थियों के सवाल के जवाब देते हुए शंका का निरसन किया गया। केंद्रीय मंत्री और स्थानीय सांसद नितिन गडकरी की संकल्पना से आयोजित 10 दिवसीय खासदार सांस्कृतिक महोत्सव के अंतर्गत मंगलवार को ईश्वर देशमुख शारीरिक शिक्षण महाविद्यालय के प्रांगण में उत्तर व दक्षिण भारतीय परंपरा के फनकारों की जुगलबंदी का शानदार कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में पंडित राकेश चौरसिया, मंजूषा पाटिल, ओजस अडिया, पंडित शशांक सुब्रमण्यम, प्रकाश एदलाबादकर व पिरुपल्ली फाल्गुन की शानदार प्रस्तुतियों ने दर्शकों का मन मोह लिया। दीप प्रज्वलन के साथ इस कार्यक्रम के उद्घाटन अवसर पर बतौर प्रमुख अतिथि कांचन गडकरी, राज्य सूचना आयुक्त राहुल पांडे, दैनिक विदर्भ की बात एवं VKBNews चैनल के प्रबंध संपादक एडवोकेट अरुण कोटेचा, वरिष्ठ पत्रकार प्रकाश पोहरे, जोसेफ राव, शिव अग्रवाल व अन्य अतिथियों का आयोजन समिति के अध्यक्ष प्रोफेसर अनिल सोले, उपाध्यक्ष अशोक मानकर, सचिव जयप्रकाश गुप्ता, कोषाध्यक्ष प्रोफेसर राजेश बागड़े ने स्वागत किया। भारतीय डाक विभाग के अंतर्गत Nagpur ग्रामीण विभाग द्वारा 30 दिसंबर को 117वीं डाक अदालत विभागीय स्तर पर प्रवर अधीक्षक डाकघर Nagpur ग्रामीण संभाग थर्ड फ्लोर Nagpur सिटी प्रधान डाकघर बिल्डिंग इतवारी कार्यालय में 11 बजे आयोजित किया जाएगा। इस डाक अदालत में डाक सेवा से संबंधित ऐसी शिकायतों पर विचार किया जाएगा जिनका निपटारा छह सप्ताह के अंदर नहीं किया गया हो। डाक अदालत में विशेष रूप से mail, speed post, parcel, counter सेवा, बचत बैंक व मनी ऑर्डर आदि के गबन की शिकायतों पर कार्रवाई की जाएगी, जो Nagpur ग्रामीण संभाग के क्षेत्राधिकार में आने वाले डाकघरों Nagpur ग्रामीण, भंडारा व गोंदिया जिलों से उगमित है। एक व्यक्ति की एक ही शिकायत पर विचार किया जाएगा। शिकायत पर तारीख सहित उस अधिकारी का नाम तथा पदनाम लिखा होना चाहिए जिसके पास मूल शिकायत भेजी गई थी। जो व्यक्ति ऐसी शिकायत भेजना चाहते हो वे डाक सेवा के बारे में अपनी शिकायत के विद्यासागर, प्रवर अधीक्षक डाकघर, Nagpur ग्रामीण संभाग, थर्ड फ्लोर, Nagpur सिटी प्रधान डाकघर बिल्डिंग में एक अतिरिक्त प्रति के साथ 27 दिसंबर तक अथवा पहले भेज दे।
Nagpur चेंबर ऑफ कॉमर्स ने the wholesale cloth and yarn merchants association के निवेदन के चलते सरकार से कपड़े पर जीएसटी बढ़ाने के प्रस्ताव को जल्द से जल्द वापस लेने के लिए प्रधानमंत्री तथा वित्त मंत्री को प्रतिवेदन भेजकर अपना विरोध दर्शाया। जीएसटी काउंसिल ने सभी प्रकार के कपड़े, टेक्सटाइल, गारमेंट्स तथा फुटवेयर पर 1 जनवरी 2022 से जीएसटी की दरें जो अभी 5 प्रतिशत है उसे बढ़ाकर 12 प्रतिशत कर दी गई है। Central board of indirect tax ने 18 नवंबर को इस पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, जिसके चलते नए वर्ष में कपड़े व जूते महंगे हो जाएंगे। Nagpur चेंबर के अध्यक्ष सीए कैलाश जोगानी ने प्रतिवेदन में सरकार को चेताया कि जीएसटी रेट को अनाप शनाप बढ़ाने से सभी कपड़े आने वाले समय में बहुत महंगे हो जाएंगे, जो कि व्यापार, ग्राहक और सरकार तीनों के लिए ही गलत है। व्यापारी को वर्किंग कैपिटल रिकवरी व मांग की कमी से जूझना पड़ेगा। जनता को अभी पहले ही जीवन उपयोगी वस्तु कपड़े ऊंचे दामों में लेने पड़ेंगे, चूंकि सस्ते कपड़ों पर भी जीएसटी रेट पाँच प्रतिशत से बारह प्रतिशत हो रहे हैं। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय सुबह 10 से लेकर शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2350 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर ढाई लाख रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे साढ़े चार हजार रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे ढाई हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती राष्ट्रीय गणित दिवस के अवसर पर बे एक बे का एक से तीस तक भव्य सामूहिक पाठ किया गया। Nagpur महानगर पालिका अग्रसर फाउंडेशन और मनीबी इंस्टीट्यूट महाल द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित ये कार्यक्रम चिटनिस पार्क में आज सुबह आठ बजे से साढ़े नौ बजे के बीच हुआ। शहर के विविध स्कूलों से 2000 विद्यार्थी शामिल हुए। कार्यक्रम में महापौर दयाशंकर तिवारी, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, पुलिस आयुक्त मितेश कुमार, दक्षिण मध्य सांस्कृतिक केंद्र के निदेशक दीपक खिरवाड़कर मुख्य अतिथि थे।
गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की याद में Nagpur महानगर पालिका, अग्रसर फाउंडेशन और मनीबी इंस्टीट्यूट की पहल से इस ग्रुप रीडिंग कार्यक्रम के जरिए उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। शहर के पचहत्तर स्कूलों में सामूहिक पठन पाठन किया गया। केशव नगर के साथ साथ वीएनआईटी में दीवारों में उनके चित्र पेंट किए गए हैं। पंजाबराव देशमुख कृषि विश्वविद्यालय के सामने का परिसर भी रंगा गया है। इस पहल का मकसद पेंटेड दीवारों के जरिए हर बच्चे के दिमाग को गणित से जोड़ना है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने मंगलवार को प्लास्टिक पतंग के खिलाफ कार्रवाई करते हुए पैंसठ प्लास्टिक पतंग और बावन नायलॉन मांझा जब्त किया है। इस कार्रवाई में दस हजार रुपए जुर्माना वसूल किया गया। उपद्रव खोजी दल ने लक्ष्मीनगर और धंतोली जोन में दस पतंग दुकानों का निरीक्षण किया और पैंसठ प्लास्टिक पतंगे और बावन नायलॉन मांझा जब्त किए। टीम ने दस जोन में चौपन दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा एनडीएस ने तीन प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई करते हुए पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने पच्चीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने ये कार्रवाई की है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बगैर मास्क के घूमने वाले 16 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार आठ हजार रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में टीमों ने बयालीस हजार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक एक करोड़ पचानवे लाख रुपए का जुर्माना वसूला है। शहर में कोरोना संक्रमण के मामले कम हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अभी भी टला नहीं है। अभी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी के नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। शहरी हिस्सों में बगैर मास्क के नागरिक खुलेआम बाजारों जैसी जगहों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जो खतरनाक साबित हो सकती है। इसके चलते उपद्रव खोजी दल इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। ऐसी हरकतों से वे खुद के साथ साथ खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।